हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है संडे और संडे को होता है आपका रिवीजन weekly current affair का। तो 22 जुलाई से 28 जुलाई के बीच में आपने जो भी चीज़ें पढ़ी उसको डिटेल में हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में बहुत ही शानदार ये वीडियो होने वाली है। 30 क्वेश्चंस लिए गए हैं और इन 30 क्वेश्चंस में आपको जवाब देना है। मैं तो आपको बताऊंगा ही, डिटेल आंसर भी करूंगा। बहुत सारे लोग केवल वीकली फॉलो करते हैं तो उन लोग के लिए भी आसान रहेगा क्योंकि मैं डिटेल्स भी बताने वाला हूँ। और जो लोग रिवीजन करते हैं उन लिए के उन लोग के लिए तो सुपर आसान रहने वाला है। और आपको एंड में अपना स्कोर भी कमेंट करके बताना है हमेशा की तरह। तो जल्दी से कॉपी पेन पेपर लेकर के हो जाइए तैयार, वीडियो होने वाली है शुरू। इस वीडियो की क्विज और पीडीएफ आपको मिलेगी mjt ऐप पर। MJT app Google Play Store पर मिल जाएगा। फ्री पीडीएफ, फ्री क्विज सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा हमारी ई बुक और वीडियो कोर्सेज भी ले सकते हो। चलिए चलिए जल्दी से आ जाइए, फटाफट से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। रूल में फिर से आपको रिमाइंड करा दूं, एंड में आपको स्कोर अपना कमेंट करके बताना है। एंड में स्कोर बताना है कमेंट करके, ठीक है, भूलना मत, ईमानदारी से बताना। 20 जुलाई को बताओ निम्न में से कौन सा दिवस मनाया गया। वैसे इस वाले वीक के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि, कि इसी सप्ताह में बजट लॉन्च हुआ है। चलिए बताइए 20 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया गया। तो दोस्तों 20 जुलाई को दो महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं। कौन कौन से बताइए? विश्व शतरंज दिवस और अंतर्राष्ट्रीय चंद्र दिवस। ये दोनों ही आंसर अगर आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही लगा रहे हैं। उपरोक्त दोनों आंसर आपका करेक्ट होगा। चेस डे, चेस के बारे में, चेस के इतिहास के बारे में बताने के लिए, चेस के खेल के महत्व के बारे में, मतलब इसके प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ जो है इसी इसके द्वारा विश्व चेस शतरंज मतलब अलग अलग प्रकार के टूर्नामेंट आयोजित कराए जाते हैं। इसी संस्था के द्वारा इसकी स्थापना 1924 में पेरिस में हुई थी। 20 अप्रैल को स्थापना हुई थी, इसलिए 20 अप्रैल को ये दिवस मनाया जाता है। और दूसरा दिवस है इंटरनेशनल मून डे, अंतर्राष्ट्रीय चंद्र दिवस। ये 20 जुलाई को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 20 जुलाई को पहली बार धरती से कोई मनुष्य चंद्रमा पर कदम रखा था। तो अपोलो 11 मिशन जो है इसके तहत 20 जुलाई को उन्नीस सौ उनहत्तर में नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्ड्रिन ने पहली बार कदम रखा था चंद्रमा पर, ठीक है ना। माइकल कॉलिंस जो हैं ये ऊपर ऑर्बिटर में थे, बैठे थे और चंद्रमा की कक्षा में घूम रहे थे। बाकी ये दोनों उतरे थे चंद्रमा की धरती पर, ठीक है। तो इस बार की थीम है इल्यूमिनाइटिंग द शैडो, छाया को रोशन करना। अगला, पीएम स्वनिधि योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य टॉप पर रहा है? कमेंट करके बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
पीएम स्वनिधि योजना, ठीक है ना, स्वनिधि योजना यानी कि प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना। फुल फॉर्म भी पूछा गया है, फुल फॉर्म याद रखना, फिर से बोल दूं, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना, ठीक है। तो इसमें टॉप पर, टॉप परफॉर्मिंग स्टेट रहा है Madhya Pradesh, D option correct होगा। इसके तहत जब ये योजना लाई गई थी तब तो दोस्तों दस हजार रुपए तक दिए जाते थे लोन की राशि स्ट्रीट वेंडर्स को, अभी बढ़ाकर पचास हजार कर दी गई है, ठीक है। अच्छा, वैसे इस बार के बजट में मुद्रा लोन की भी धनराशि बढ़ाई गई है। मुद्रा लोन जो है पहले दस लाख तक मिलता था, अब बीस लाख मिलेगा, ठीक है, बीस लाख मिलेगा, ध्यान रखना ये भी। तो बड़े राज्यों में टॉप पर मध्य प्रदेश है, सेकंड पर असम है। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले स्थानीय शहरी निकायों में दिल्ली नगर निगम है और systematic progressive analytic real time ranking में केरल, फिर उत्तर प्रदेश, फिर राजस्थान। ओके, चलिए 2020 में ये शुरू की गई थी योजना। अगला, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने विशिष्ट सेवा पुरस्कार प्रदान किए हैं? चलिए कमेंट करके बताइए कितने विशिष्ट सेवा पुरस्कार प्रदान किए गए हैं जो सेनाओं को दिया जाता है। अभी राष्ट्रपति भवन में दो मंडप का नाम बदला गया है, ये क्वेश्चन भी याद रखना। कौन कौन से मंडप हैं? एक तो दोस्तों दरबार मंडप कर दिया गया है, दरबार हाल का नाम, दो हाल का नाम बदला गया है, दरबार हाल और अशोक हाल, ठीक है। दरबार हाल का क्या कर दिया गया है? गणतंत्र मंडप कर दिया गया है नाम, गणतंत्र मंडप इसका नाम कर दिया गया है। राष्ट्रपति भवन में स्थित है दोनों, गणतंत्र मंडप, मंडप, ठीक है ना। चलिए, और अशोक मंडप कर दिया गया है, अशोक हाल का नाम बदल करके। ये दोनों नए क्वेश्चन है, याद रखना। तो द्रौपदी मुर्मू जी फिलहाल राष्ट्रपति हैं और उन्होंने विशिष्ट सेवा पुरस्कार प्रदान किए हैं 94। जो लोग 94 कमेंट कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए उन्होंने ये प्रेजेंट किया है। इसमें 31 को पीवीएसएम यानी परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है और 4 को उत्तम युद्ध सेवा मेडल, 2 को अति विशिष्ट एवीएसएम मिला है और 57 को अति विशिष्ट सेवा मेडल मतलब अति एवीएसएम इनको भी मिला है, इनको पहली बार मिला है। दो ऐसे हैं जिनको दोबारा से मिला है, ठीक है। अगला, मोटो जीपी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? मोटो जीपी इंडिया रेस ये दोस्तों कहाँ होती है बताइए कमेंट करके, कहाँ होती है? बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में, ठीक है, याद रखना बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में होती है और अभी 2025 से 2029 तक सारी रेस यहीं पर कराई जाएगी, इसके लिए डील हो चुकी है अपनी। तो इसमें शिखर धवन जो हैं, जो कि क्रिकेटर हैं, इनको बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए शिखर धवन है, मोटो जीपी के ये होंगे ब्रांड एम्बेसडर। चलिए, तो ग्रेटर नोएडा के ये बुद्धा सर्किट में आयोजित किया जाता है। अगला, ज्योतिरादित्य एम सिंधिया द्वारा इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 के लिए थीम क्या लॉन्च की गई है बताइए। ये देखिए क्वेश्चन पेपर लीक हो गया।
आंसर तो यहाँ पर दिया गया है, चलिए कोई बात नहीं, ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। जो लोग ईमानदारी से लगाए उनका भी सही है, जो लोग देख के लगाए उनका भी सही है। तो फ्यूचर इज नाउ इस बार की थीम है इंडिया मोबाइल कांग्रेस की, हर साल आयोजित किया जाता है दिल्ली में। इस बार ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने इसका थीम का अनावरण किया हुआ है। अगला, किस राज्य सरकार ने श्रमिक बसेरा योजना शुरू की? तो श्रमिक बसेरा योजना किसने शुरू की है, कमेंट करके बताइए फटाफट से। श्रमिक बसेरा योजना, इसके तहत क्या होगा, जो श्रमिक होते हैं उनके लिए एक आवासीय सुविधा शुरू की जाएगी, पांच रुपए प्रतिदिन के हिसाब से किराया दे करके वो वहां पर गुजर बसर कर सकते हैं, रह सकते हैं। तो गुजरात ने ऐसा शुरू किया है। किसने? गुजरात राज्य सरकार ने श्रमिक बसेरा स्कीम शुरू की हुई है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये भी क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है क्वेश्चन, हाल ही में निम्न में से किस भारतीय खिलाड़ी को टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो टेनिस हॉल ऑफ फेम में दो भारतीय खिलाड़ियों को अभी शामिल किया गया है, लिएंडर पेस को और विजय अमृतराज को। दोनों ही अपने अपने टाइम के लीजेंड खिलाड़ी रह चुके हैं, लिएंडर पेस भी और विजय अमृतराज भी। इन दोनों को अभी हॉल ऑफ फेम में, टेनिस के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है, ठीक है। लिएंडर पेस विश्व रैंकिंग में नंबर वन स्थान पर भी रह चुके हैं, सैंतीस सप्ताह तक लगातार ये रहे थे नंबर वन पोजीशन पर। और विजय अमृतराज भी दो दो बार पुरुष एकल क्वार्टर फाइनल तक पहुंचे थे। अगला, एयरबस और टाटा ने कब तक भारत में निर्मित पहला H one twenty five helicopter launch करने की घोषणा की? तो भारत में अब बनेगा एच वन टू फाइव हेलीकॉप्टर, इसको एयरबस बनाएगी टाटा के साथ मिलकर। 2026 तक ये पहला बना देंगे, फिर 2026 में 10 बनाएंगे, फिर उसके बाद हर साल इनका टारगेट रहेगा 50 हेलीकॉप्टर ऐसे बनाएं, मेड इन इंडिया होगा पूरी तरीके से, ठीक है। तो एयरबस ये बना रही है, एयरबस एक विदेशी कंपनी है, इसकी टाटा के साथ इसके लिए डील हुई है। ये गुजरात में स्थापित किया जाएगा, ठीक है ना, गुजरात में ये कारखाना होगा जहां पर ये बनेगी। ओके, अगला, गांधी मंडेला पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी अंतर्राष्ट्रीय मंडेला दिवस मनाया गया, नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को, तो उनकी जयंती पर ही ये अवार्ड अनाउंस किया जाता है, गांधी मंडेला पुरस्कार। तो 2020 के लिए इस बार दिया गया है, किसे दिया गया है बताइए? ये दिया गया है रिगोबर्टा के मेचुतुम, रिबो रिगोबर्टा मेचुतुम, इनको दिया गया, ठीक है ना, रिगोबर्टा मेचुतुम। ये वैसे नोबेल पीस प्राइज भी पा चुके हैं, नोबेल पीस प्राइज भी ये पा चुके हैं, 1992 में इनको मिला था। तो अभी हाल ही में गांधी मंडेला पुरस्कार 2020 इनको मिला हुआ है। क्लियर? चलिए अगला, हाल ही में किस भारतीय संस्थान ने सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी पुरस्कार जीता है? बताइए, बेस्ट टेक्नोलॉजी अवार्ड किसने जीता है, किस भारतीय संस्थान ने? कमेंट कीजिए फटाफट से, किसने जीता है। केरल में स्थित है ये संस्थान और नाम है भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान। आप जानते हो केरल मसालों के लिए प्रसिद्ध है। तो अभी हाल ही में इसे मिला हुआ है बागवानी विज्ञान के क्षेत्र में अपने अग्रणी कामों के लिए।
ओके, तो त्वरित घुलनशील हल्दी युक्त मसालेदार दूध पाउडर की प्रक्रिया ये बनाते हैं, इसके लिए दिए गए। अगला, 2024-25 का कुल अनुमानित बजट कितना निर्धारित किया गया है बताइए। 2024-25 का कुल बजट, जैसे मैंने आप, आपको बताया ये हफ्ता सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए रहा क्योंकि इस बार बजट लॉन्च हुआ और दूसरा इंपॉर्टेंट कि ओलंपिक भी शुरू हुआ है, ओलंपिक भी शुरू हुआ है भाई इसी हफ्ते में, ठीक है ना। तो चलिए ओलंपिक भी अब चल रहा है, पेरिस ओलंपिक। तो दो महत्वपूर्ण कारणों की वजह से ये वाला वीक का करंट अफेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, सभी लोग देखिएगा जरूर ध्यान से। बताओ 2024-25 का अनुमानित बजट कितने में लॉन्च हुआ? आप बताओगे कितना, अड़तालीस हजार बीस, अड़तालीस लाख बीस हजार पाँच सौ बारह करोड़ या मोटा मोटा अड़तालीस दशमलव दो एक लाख करोड़ भी आपको दिख जाएगा, ठीक है। उसका मतलब आप यही समझिएगा। तो ये लॉन्च हुआ। अच्छा, इस पर मैंने आपको वीडियो दी है, इसको ध्यान रखिएगा, वीडियो जा करके देख लेना। ये बजट पर ये टैक्स स्लैब है जो जिसमें हल्का सा स्लाइटली चेंज किया गया है, 3 से 7 लाख रुपए इस बार कर दिया गया है 5% के ब्याज उस पर, और 7 से 10 लाख रुपए तक 10% किया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज किया गया है। एक बात और ध्यान रखना कि ये वाला जो बजट है ये बजट दोबारा इस साल आया है। क्यों? क्योंकि अभी दो एक फरवरी को जो आया था वो अंतरिम बजट था, क्योंकि इस बार चुनावी वर्ष था। इस बार 23 जुलाई को एक बार फिर से जब नई सरकार बनी तो 23 जुलाई को एक बार फिर से बजट लाया गया है। दोनों पर मैंने आपको वीडियो दी है, आप उसको डिटेल में जरूर देखना। किस देश ने दुनिया की पहली high speed carbon fibre train बनाई? तो हाई स्पीड कार्बन फाइबर से बनी ट्रेन चाइना ने बनाई है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, यहाँ पर चाइना देख सकते हो, ऑप्शन में है world first high speed carbon fibre train, ठीक है। इको फ्रेंडली है ये, सतासी किलोमीटर, सतासी मील प्रति घंटे यानी 140 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड तक जा सकती है। अगला, किस राज्य के चराईदेव मैदान को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया? तो भाई चराईदेव मैदान बन गया है अब तैतालीसवां, तैतालीसवां यूनेस्को का, यूनेस्को का, का, का विश्व धरोहर स्थल भारत में, विश्व धरोहर स्थल हर स्थल भारत में, ठीक है ना, भारत में कहाँ पर है स्थित? असम में स्थित है। इसे असम का पिरामिड कहते हैं, असम का पिरामिड कहते हैं। चराईदेव मैदान बहुत ही फेमस ये स्थल है, इसको अब स्थापित किया, विश्व विरासत स्थल में शामिल शामिल किया गया है। 42 पहले से थे, अब प्लस एक हो गया है, अब हो गया है 43, ठीक है। याद रखना, भूलना मत, ये मत कहना कि सर 42 ही बताए थे, यहाँ पर 43 अब हो चुका है। इकतालीसवां आपको पता है शांति निकेतन बना था, शांति निकेतन, ठीक है। बयालीसवां बना होयसला मंदिर, होयसला मंदिर। इसके पहले उनतालीसवां और चालीसवां धौलावीरा और रामप्पा मंदिर बना था, ठीक है। तो ये सब याद रखना। चलिए अगला, भारत की सीनियर पुरुष फुटबॉल टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है? सीनियर पुरुष फुटबॉल टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है बताइए। ये अब हो गए हैं मनोलो मार्केज, ठीक है, सीनियर पुरुष फुटबॉल टीम के नए कोच होंगे मनोलो मार्केज। किसकी जगह पर आए हैं? इगोर स्टिमैक के जगह पर आए हैं। अगर आपको याद हो कुछ दिन पहले इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, उसके बाद कहे कि यहाँ पर यार राजनीति बहुत होती है, ठीक है, इन्होंने बयान दिया था, फिर कंट्रोवर्सी मची थी। फिलहाल इगोर स्टिमैक के बाद अब मानोलो मार्केज होंगे। कहाँ के हैं? स्पेन के हैं, जहाँ के हैं ये पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, very very most important. Kalyan Chaubey all India football federation के अध्यक्ष हैं। स्विस ओपन का युगल खिताब किसने जीता है? स्विस ओपन टेनिस युगल खिताब किसने जीता? तो किसने जीता बताइए। टेनिस का ये टूर्नामेंट है, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहो भाई। टेनिस का ये टूर्नामेंट है और इसको जीता है युकी भामरी और अल्वानो ओलिवेटी की टीम ने। अगला देखो, ये फ्रांस के हैं इनके जोड़ीदार, युकी भामरी तो भारत के हैं। अगला, हाँ, साइंस की ई बुक आई हुई है, जो लोग नहीं लिए हुए हैं अभी तक, देखो जेई का भी अनाउंस हो गया, उसमें भी तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे साइंस के। एनटीपीसी भी अनाउंस हो गई वैकेंसी। इसके अलावा टेक्नीशियन आपका लगा ही है, एएलपी आपका लगा ही है, सब में आपको एक चीज़ का मिलेगी, वो है साइंस, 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 रेलवे विज्ञान। इसके लिए आपके लिए ये ई बुक तैयार कर दी है मैंने, आपको लेना हो तो जाकर के इसे ले लो फटाफट से, अभी 75 रेट्स में ही है। राष्ट्रीय आयकर दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल इनकम टैक्स डे कब मनाया जाता है बताइए। नेशनल इनकम टैक्स डे दोस्तों मनाया जाता है 24 जुलाई को। कब? 24 जुलाई को मनाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों 24 जुलाई को मनाया जाता है? क्योंकि 24 जुलाई 1860 में सर जेम्स विल्सन ने पहली बार आयकर की अवधारणा अवधारणा पेश की थी। ये क्वेश्चन भी बना हुआ है, भारत में आयकर की अवधारणा पेश करने वाला गवर्नर कौन था या भारत में आयकर की अवधारणा कौन पेश किया था, ऐसे क्वेश्चंस बने हैं, आप फिर से बनेंगे और पूछा जाएगा, गलत मत करके आना। सर जेम्स विल्सन ने इसको आयकर की अवधारणा भारत में पेश की थी। कब? 1860 में, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, विद्रोह हुआ, अंग्रेजों से नहीं संभला गया, तो अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश को सत्ता सौंप दी गई और ब्रिटिश शासन भारत में लागू हो गया। ब्रिटिश, अब इससे पहले कंपनी का शासन था, फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट का शासन हो गया, फिर दो साल बाद आयकर की अवधारणा आ गई, यानी कि इनकम टैक्स वसूला जाना शुरू हो गया। ठीक है जी, अगला, तब से आज तक इनकम टैक्स वसूला जा रहा है। हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत का पासपोर्ट कौन से में स्थान पर रहा? तो भारत का पासपोर्ट दोस्तों अब थोड़ा सा सुधार हुआ है, इसमें बयासीवें स्थान पर आ गया। पता नहीं क्यों इसमें लोग कंफ्यूज होते हैं, बार बार मैं बताता हूँ भाई, हेनले पासपोर्ट दो बार साल में जारी किया जाता है, जनवरी में और जुलाई में, छः छः महीने पर जारी करते हैं। जनवरी में जब आई थी रिपोर्ट तब उसमें अस्सीवें स्थान पर गलती से कर दिया गया था, लेकिन उसमें सुधार करके फरवरी में ये लोग लाकर पचासवें पर भारत को रख दिए और फरवरी वाला इस बार माना गया। ठीक है, इस बार जनवरी फरवरी दो बार आया था, तो इस बार के लिए आपको ध्यान रखना है कि इससे पहले पचासवें स्थान पर था। अब जो जुलाई में रिपोर्ट आई है इसमें भारत आ गया है बयासीवें स्थान पर। ठीक है, अब वीजा फ्री एक्सेस कितने देशों के साथ है, इसी को लेकर के रिपोर्ट जारी की जाती है, उसमें भी घटता बढ़ता चल चलता रहता है। जैसे अभी पचासवें स्थान पर जब था भारत तो बासठ देशों का वीजा एक्सेस था, फिर कुछ देशों का इधर उधर हुआ, कुछ जैसे लिस्ट में बाहर हो जाते हैं, कुछ लोग लिस्ट में शामिल किए जाते हैं। तो इस बार अट्ठावन देशों का ही वीजा फ्री एक्सेस है भारत को, लेकिन फिर भी भारत बयासीवें स्थान पर है, मतलब कम देशों का वीजा एक्सेस है, फिर भी रैंकिंग में सुधार देखने को मिला है, ठीक है ना, उल्टा हुआ है। चलिए फिलहाल याद रखना कि अभी अट्ठावन देशों के वीजा फ्री एक्सेस हैं, यानी इतने देशों में बिना वीजा के जा सकते हो। फर्स्ट पर सिंगापुर आ गया है, सेकंड पर Japan, Italy, France, Germany, Spain है, थर्ड पर Australia, Finland, Ireland, Luxembourg, Netherland, South Korea और स्वीडन है। अगला, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2024-25 में भारत की जीडीपी वृद्धि कितनी दर होगी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। देखो, जब भी बजट लॉन्च होना होता है उसके एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण आता है, इकोनॉमिक सर्वे आता है, जिसमें भारत की स्थिति बताई जाती है। तो इस इकोनॉमिक सर्वे में यहाँ पर भारत की ग्रोथ रेट बताई गई है कि 2024-25 में क्या रहने वाली है, साढ़े छह परसेंट से सात परसेंट के बीच में, ठीक है। तो ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कौन जारी करता है इकोनॉमिक सर्वे? तो आप बताना चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जारी करता है। कमेंट करके मुझे बताओ भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं कौन वर्तमान में, बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट करके बताओ। यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स इन्होंने बताए, हालांकि ये सब मैं आपको बजट वाली वीडियो में बता चुका हूँ और बजट की वीडियो जरूर देख कर जाना एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स याद रख लेना, अड़तीसवें स्थान पर है, एक सौ उनतालीस देशों में भारत। अगला, रॉटेक्स चैलेंज जीतने वाली पहली महिला रेसर कौन बनी है? रॉटेक्स चैलेंज खिताब श्रीनगर की अतिका मीर ने जीत लिया है। मात्र नौ वर्ष इनकी उम्र है और इसी नौ वर्ष की उम्र में इन्होंने ये रॉटेक्स चैलेंज रेस जीत लिया हुआ है। ये मैक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में किस देश के फौला डेविड ने किसी व्यक्ति के द्वारा निर्मित सबसे बड़ा चित्र बनाया है? तो फौला डेविड दोस्तों ये है नाइजीरिया के, और इन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा मैन मेड मैन हैंडमेड ये फिगर बनाया हुआ है, चित्र बनाया हुआ है, आर्ट बनाया हुआ है। इसमें एक व्यक्ति है, सॉरी एक व्यक्ति का हाथ है और वो हाथ नाइजीरिया के मैप को समेटे हुए, जिसमें नाइजीरिया के विभिन्न प्रकार के कल्चर, उनके कम्युनिटी, समुदाय, ढाई सौ से ज़्यादा समुदाय, इन सब के फिगर्स यहाँ पर बनाए हैं इसने, ठीक है ना। तो इनका नाम याद रखना, Fola David, Guinness book of world record में इनका नाम दर्ज हो गया है। फिगर का यानी कि कला का, आर्ट का नाम क्या है? तो यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ठीक है ना, एकता में अनेकता, ठीक है, विविधता। अगला, कारगिल विजय दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई 26 जुलाई 2024 को? तो इस बार कारगिल विजय दिवस की 25वीं वर्षगांठ मनाई गई, क्योंकि कारगिल विजय हम लोगों ने किया था 1999 में, कारगिल लड़ाई हुई थी 1999 में, तो 1999 से 2024 में 25 साल हो गए, तो 25वीं वर्षगांठ इस बार मनाई गई। पीएम मोदी द्रास में कारगिल युद्ध स्मारक पर गए, शहीदों को श्रद्धांजलि दी। 1999 में 8 मई से 26 जुलाई के बीच में भारत पाकिस्तान की सेनाओं के बीच में युद्ध हुआ था। ठीक है, अगला, हाल ही में कहां पर बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास खान क्वेस्ट आयोजित हुआ? तो खान क्वेस्ट जो है ये मंगोलिया में होता है। भारत और मंगोलिया, भारत की सेना भी यहाँ पर गई है मंगोलिया में, तो खान क्वेस्ट यहाँ हुआ। पिछली बार भी खान क्वेस्ट यहाँ पर ही हुआ था मंगोलिया में, इस बार भी हुआ है। ठीक है ना, तो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, 21वां इस बार का संस्करण है ये। ठीक है, मल्टीनेशनल होता है, मतलब कुछ और भी देश इसमें हिस्सा लेते हैं। तो जो 27 जुलाई शुरू हुआ है, 9 अगस्त तक चलेगा। अगला, हंगरी ग्रैंड प्रिक्स में अपना पहला एफ वन खिताब किसने जीता है? हंगरियन ग्रैंड प्रिक्स में बताइएगा किसने जीता है। हंगरियन ग्रैंड प्रिक्स में किसने जीता है? इसको जीता है ऑस्कर पियास्त्री ने। किसने? ऑस्कर पियास्त्री। ये दोस्तों मैकलॉरेन टीम के हैं और इन्होंने जीत लिया है हंगरियन ग्रैंड प्रिक्स अपने अपने आ, मतलब कि इतिहास में, अपने रिकॉर्ड में पहली बार इन्होंने जीता है, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैकलॉरेन एक कंपनी है जो स्पोर्ट्स वगैरह कराती है, अपने रेसर उतारती है, जैसे आप मर्सिडीज, रेडबुल और फरारी वगैरह सुनते हो, वैसे ये भी है। अगला, हाल ही में भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा रिपोर्ट के अनुसार देश का कितना प्रतिशत क्षेत्र वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर मैंने डिस्कस करके डिटेल में आपको बताया था। भारत में वन क्षेत्र का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है भारत की जमीन का वन क्षेत्र। ठीक है, तो इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत अब हो गया है और ये 2019 में आ, कितना था? देखिए पहले अभी 2019 से 21 में 721 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर कुल वन क्षेत्र है और ये इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। दोनों ही इंपॉर्टेंट डाटा है, ये पूछे जाएंगे। सबसे ज्यादा वनों में टॉप पर है आंध्र प्रदेश, दूसरे पर अरुणाचल प्रदेश, तीसरे पर असम है। ठीक है, अगला, यहाँ पर एक एफ ए ओ की भी रिपोर्ट आई थी, ये भी यहाँ पर दिया गया है जो कुछ दिन पहले आई थी, इसको भी याद रखना। वैश्विक वन क्षेत्र विस्तार में भारत तीसरे स्थान पर है, टॉप पर चाइना है, सेकंड पर ऑस्ट्रेलिया, थर्ड पर भारत है। ठीक है, इसको एफ ए ओ जारी करता है, उसको भारत सरकार जारी करती है। अगला, राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नाम बदलकर क्या रखा गया? अभी शुरुआत में मैंने आपको बताया, राष्ट्रपति भवन के दो हॉल का नाम बदला गया है, एक दरबार हॉल है, एक अशोक हॉल है। दरबार हॉल का नाम बदलकर गणतंत्र मंडप कर दिया गया है और अशोक हॉल का नाम बदलकर अशोक मंडप कर दिया गया है। राष्ट्रपति मुर्मू जी ने ये फैसला अभी हाल ही में लिया हुआ है। अगर आपको याद हो, पिछले साल 28 जनवरी को राष्ट्रपति भवन के मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान किया गया था, ये भी याद रखना, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगला, किस राज्य सरकार ने नगर पालिकाओं को टीबी मुक्त करने के लिए प्रोजेक्ट स्वास्थ्य नगरम शुरू किया? ये तो अभी मैंने कल ही आपको बताया था वीडियो में। प्रोजेक्ट स्वास्थ्य नगरम किसने शुरू किया? तेलंगाना ने, टीबी मुक्त करने के लिए नगर पालिकाओं में। तो ऐसे तीन से चार नगर पालिकाएं अभी शुरुआत में सिलेक्ट की गई हैं, जिसमें हैदराबाद भी शामिल है, राजधानी जो की है। उसके बाद आने वाले टाइम पे और भी जगहों पर नगर पालिकाओं में स्वास्थ्य नगरम शुरू किया जाएगा, ठीक है। तो ये टीबी मुक्त करने के लिए अभियान है। वैसे भारत सरकार टीबी मुक्त करने के लिए निक्षय मित्र चलाई है, निक्षय मित्र अभियान चलाई है और भारत सरकार का लक्ष्य है 2025 तक भारत को टीबी मुक्त कर दें। अगला, भारत सरकार ने पच्चीस हजार युवाओं को शिक्षा और कौशल विकास के लिए अवसर प्रदान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो भारत सरकार पच्चीस हजार युवाओं को शिक्षा और कौशल विकास के अवसर प्रदान करेगी मॉडल कौशल ऋण योजना के तहत। इस बार के बजट में इसकी भी घोषणा की गई है। कुल चार से पांच योजनाओं की घोषणा की गई है। इसमें एक ये भी है मॉडल स्किल लोन स्कीम, ठीक है। तो अभी कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय के जो राज्य मंत्री हैं जयंत चौधरी, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। और इसके तहत अगर कोई स्किल को डेवलप करने के लिए कोई स्टूडेंट पढ़ाई करना चाहता है, डेढ़ लाख से सात लाख रुपए तक, साढ़े सात लाख रुपए तक उसको मदद दी जाएगी। अगला, हाल ही में किसको फ्रांस का ऑफिशियल डांस एल आड्रे ड्रेस लेटर्स पुरस्कार मिला है? तो फ्रांस का ये प्रेस्टिजियस अवार्ड है जो आर्टिस्ट को दिया जाता है। इस बार ये मिला है सादिर उस्मान को, नहीं राहाब अल्लाना को मिला है, ठीक है, राहाब अल्लाना को मिला है, याद रखना। डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो राहाब अल्लाना जो है ये फ्रेंच आर्ट अवार्ड जीते हुए हैं, ठीक है। French arts and letters Ignatia award से कहते हैं इंग्लिश में, और फ्रेंच लैंग्वेज में officier dans l'ordre des art and letters पता नहीं क्या क्या कहते हैं। अगला, पीएम मोदी ने कहां पर विश्व के सबसे ऊंची सुरंग सिंकुन ला परियोजना का शुभारंभ किया है? तो विश्व की सबसे ऊंची सुरंग सिंकुन ला परियोजना, इसका अभी हाल ही में शुभारंभ किया गया कहां पर? तो देखो जब भी सबसे ऊंची की बात आए तो आप लद्दाख लगा दिया करो, अमूमन लद्दाख सही होता है, एक क्वेश्चन को छोड़कर जो भी चिनाब ब्रिज था उसको छोड़कर, ठीक है ना। चिनाब ब्रिज सबसे ऊंचाई पर स्थित ब्रिज जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के ऊपर बनी है। यहाँ पर विश्व की सबसे ऊंची सुरंग सिंकुन ला परियोजना जो है 15,800 फीट की ऊंचाई पर बनाई गई है, बनाई जा रही है, मतलब इसका भी शिलान्यास किया गया है। तो अभी बनेगा यहाँ पर 4.1 किलोमीटर लंबी होगी, ठीक है। सोलह सौ इक्यासी करोड़ रुपए खर्च आएगा, बीआरओ बनाएगा। लास्ट क्वेश्चन आज का, किस देश ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन कानून पारित किया है? किस देश ने पारित किया है व्यापक जलवायु परिवर्तन कानून? ये वहां के जलवायु परिवर्तन को लेकर के एक व्यापक कानून है, बहुत बड़ा कानून है। तो इसको अभी दक्षिण अफ्रीका ने, साउथ अफ्रीका ने लागू किया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो आप, आर्टिकल है द हिंदू का, South Africa passes its first sweeping climate change law.
ठीक है, तो सी आर सी ओ टू के सबसे बड़े उत्पादकों में से एक माना जाता है साउथ अफ्रीका, इसीलिए इसने ये शुरू किया हुआ है। तो ये थे टॉप थर्टी क्वेश्चंस। और यहाँ पर जुलाई महीने के महत्वपूर्ण दिवस हैं, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से और इसका रिवीजन कर डालो। बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं खींचेंगे। आप एक और देखो ये सब चीज़ें आपको पीडीएफ के रूप में मिलेगी, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, तो वहाँ से रीडिंग लगा लिया करो, ठीक है ना। कुछ खुद भी कर लियो, पढ़ लो। और देखो मैंने बहुत सारे कंटेंट दे रखे हैं, इस्तीफा संन्यास हुआ, ब्रांड एम्बेसडर हुआ, उच्चायुक्त हुए, ये सब स्टर डिटेल है आपको जो दी जा रही है। और अगेन जाते जाते ई बुक लेना है तो ई बुक आप ऑर्डर कर सकते हो, ले सकते हो इस नंबर पर, व्हाट्सएप पर ही ई बुक भेज दी जाएगी, पीडीएफ फॉर्म में होगी। आप इसका प्रिंट आउट भी निकलवाना चाहो तो निकलवा सकते हो, ठीक है। दोनों लैंग्वेज में, हिंदी इंग्लिश में। व्हाट्सएप कीजिए हाफ ईयरली के लिए भी, आईओएस के लिए भी। और जिनको बुक लेनी है लोको पायलट ट्रक टेक्नीशियन की, वो यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। बाकी टेलीग्राम और MJT ऐप डाउनलोड करके रखो, वहीं पर सब कुछ मिलेगी। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।